देपालपुर में कर्णि सेना एवन सर्व राजपुत माज ने पुलिस थाने का गेराओ किया और पुलीस से जूटा केस वापस लेने की मांग की और पुलीस के खिलाब जूटी कारिवाही को ले कर नाराज़ की जहिद की वही पुलीस ने जिसे फर्यादी बना कर प्रकरन दर्जी किया उसने मीडिया के सामने खुलासा करते वे कहा कि मैंने कोई शिकायत नहीं की मुझे थाने पर बुला कर तीन कोरे कागज पर दस्तखत करवाए राजपुत समाज भी हमारे भाई हैं क्योंकि हम हिंदू है और हिंदू स्ता हमारा है दरसल बीते दिनों देपालपुर में राजपुत समाज एवं करणी सेना द्वारा सरकार के खिलाप पर दर्शन कर नारे बची की गई जिसके बाद देपालपुर पुलिस ने राजपुत समाज के 30 से अधीक लोगों पर केस दर्शी किया था करणी सेना के पदादी कारियों एवं राजपुत समाज के लोगों ने देपालपुर पुलिस थाने पर पहुच कर केस खत्म करने की मांग की और संबंदित पुलिस कर्मियों पर कारी वही करने की मांग की देपाल पोरे इंदाओर से राजन सुर्य वंची की रिपोर्ट करने सेना वालों का जुलूस निकल रहा था और मेरी दुकान पर खड़ा था तब हरवेंद्र यादव जी आये उन्होंने मुझे बुलाया बोले कि यार पांच मिट का काम है तो थाने चल फिर उन्हें मुझसे बुछा कि तेरी समाज क्या है मैंने बलता है मेरे समाज चमार समाज का हूं मैं फिर बोलते कि चल पांच मिड का काम है तो तू थाने चल यह को ऐसे करके बिठाया उन्होंने बिठाने के बच्चाइद वो दुकान पे थाने पे ले गाए वहाँ पर तीन या साड़े तीन घंटे बिठाया और कोरे कागज पर साइन करवाई और मेरे नाम पूछा मेरे माता-पिता का नाम जोहान ने एफाय दरजे करवाई करनी सेनाओं के लिए जबकि उसकी अंकिकता पता चला ना वो गया तो पेपर में देखा तो पता चला कि यार वो ऐसा हुआ मेरे साथ फिर मैंने करनी सेनाओं को मनले बहुत सारे लोग मेरे पास आये उनने पूछा कि तू ने हमारे खला करवाई क्यों करी फिर मैंने उनको बता है कि मैंने कोई कारवाई नहीं करी मुझे जबरजस्ती नाम लिखा गया मेरा और जबर शसाय गया उन लोगों के पास किसी के फोन भी आ रहते बार बार कोई दबाव भाव था सायाद उनके उपर तो इसलिए पुलिस वालों के सब्सक्राइब करें जैने राइट समक्राइब मंजे रहे होगे में राइट सेयुल बवाइब दोस्ता को मुझे कोई किसी से लेना देना नहीं और सब मेरे भाई है और सब हिंदु हम भाई भाई है। करण एक विक्ति के जुड़े बयान लेकर हमारे पांच लोगों के उपर नाम दर्ज मुकदमे और करें चालिस्त लोग अग्यात लोगों के उपर मुकदमे दर्ज किये थे इसका वीरोध कराने के लिए अपने शब्साप के नाम पर और शब्साइब हैं और कोई भी दोसी न करने के लिए अघर नहीं करते हैं और में दबाव करते हैं तो करनी सेरें लोगा कारी विवस्ता है वह से आधोर हम लोगों अच्छे से आता civilians अनुए जाती है अगर नहीं करते हैं तो फिर बड़े लेवल पर इसका गेराव करेंगे और जुटे मुकद में प्रते हैं सरकार या अपने जीला प्रसासन या थाना अरीकारी अगर जुटे जुटे मुकद में दर्ज कराता है तो उसका दूस्पर ना भी उनको भुखतना पड़ेगा करना जाहूंगी कि जांच करके अगर जो भी उसमें सही चीज आएगी उसके उपर कारवाई की जाएगी अभी लगभख कितने लोगों पर कारवाई की गई क्या कुछ हो इसमें ऐसे सफ लगभख संख्या लिखी हुई है 30-40 इसमें किसी का कुछ लोगों के नाम और 30-40 ली नहीं जाती है उसमें जो भी आगे पॉसिबल होगा वो कारवाई होगी उसमें तो आगे की कारवाई ये एक बार होने के बाद में जो आगे होता है वही प्रोसेस होगी हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुलें